गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आशा करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए बच्चों, आज हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं lesson eleven. And lesson eleven में आपका क्या है देखते हैं, I don't have a flower. ठीक है, देखिए flower that means होता है फूल, तो I don't have a flower मतलब मेरे पास फूल नहीं है। Let's start the lesson, चलिए स्टार्ट करते हैं। There once lived a great Chinese emperor. देखिए there once मतलब एक बार, ग्रेट मीन्स महान, चाइनीज मीन्स चीनी, एम्पेरर मीन्स सम्राट है ना। तो एक बार एक महान चीनी सम्राट रहते थे। He ruled his country fairly and wisely and the people in his land were very happy. देखिए ही, ही रूल्ड मतलब उसका, रूल्ड मीन्स शासन या नियम, कंट्री मीन्स दे, देश, फेयरली मीन्स निष्पक्ष, वाइजली मीन्स बुद्धिमत्ता, एंड पीपल मीन्स लोग, वेरी हैप्पी मतलब बहुत खुश। तो देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो चाइनीज़ एम्पेरर थे, चाइनीज सम, चीनी सम्राट थे, उसने अपने देश पर निष्पक्ष और समझदारी से शासन किया और उसकी भूमि के लोग क्या थे, बहुत ही खुश थे। But the wise emperor was growing old and he began to worry about finding a good successor. देखिए ओल्ड मीन्स बूढ़ा होना है ना, वॉरी मीन्स डरना, फाइंडिंग मतलब अ, खोजना, एंड अ गुड सक्सेसर मतलब अच्छे उत्तराधिकारी। तो देखिए but the wise emperor was growing old, लेकिन जो चीनी सम्राट थे जैसे बूढ़े हो रहे थे है ना, ओल्ड हो रहे थे, उनको एक चिंता सताने लगी कि मतलब अब आ, मेरे बाद है ना इस देश पर कौन आ, उत्तराधिकारी होगा, गुड सक्सेसर मतलब एक अच्छा उत्तराधिकारी कौन बनेगा करके उसको वरी मतलब चिंता सताने लगी। He asked his adviser for help but no one could think of a satisfactory solution. देखिए उसने अपने जो एडवाइज़र थे, सलाहकार थे, उनसे हेल्प ली, मदद मांगी, बट उनको सेटिस्फैक्ट्री मतलब संतोषजनक समाधान उनको नहीं मिला। ठीक है। One evening the emperor was walking in his beautiful garden. Evening, evening में शाम, शाम को जो एम्पेरर थे, सम्राट थे, अपने ब्यूटीफुल गार्डन मतलब सुंदर गार्डन में क्या कर रहे थे, वॉक मतलब चल रहे थे। As he tended the flowers that he had so lovingly grown, an idea occurred, occurred to him. देखिए वह गार्डन में घूम रहे थे, ठीक है, जैसे जैसे वह फ्लावर्स मतलब फूलों को वो टेंडेड झुका रहे थे, तो उनको जिसको उन्होंने बहुत ही क्या किया था, प्यार से पाला था, है ना, तभी उनके मन में एक क्या आया, आइडिया आया, मतलब विचार आया।
The next day he announced that flower seed seeds would be distributed at the emperor in uh, emperor's castle. देखिए emperor's castle that means Samrat Mahal, announced means घोषणा, डिस्ट्रीब्यूट मीन्स बांटना। तो देखिए the next दिन मतलब अगले दिन, है ना, यह घोषणा की गई कि फल के बीज सम्राट महल में क्या किए जाएँगे, डिस्ट्रीब्यूट मतलब वितरित या बांटे जाएँगे। Anyone could take a seed and bring it back after it had grown into a plant and a flowered. देखिए एनीवन मतलब कोई भी आ सकता है, है ना, flower का जो बीज डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, बढ़ रहा है, उसको ले सकता है एंड उस बीज को ग्रोन मतलब प्लांट किसी भी पॉट में, बर्तन में उगा कर, है ना, आ, उस बीज को उगा सकता है जब उसमें, जब तक उसमें क्या ना आ जाए, वह प्लांट बड़ा ना हो जाए और फूल ना आ जाए उसमें, ठीक है। Many people came and took away seeds, कई लोग आए और बीज ले गए। Who among them was a young boy, वहीं पर एक क्या यंग बॉय मतलब नवयुवक लड़का था जिसका नाम क्या था, Chang. Who loved growing flowers, उसको फूलों से बहुत ही क्या था, मतलब फूल उगाना, है ना, उसको बहुत अच्छा लगता था, लव्ड प्यार था। He was sure that his flower should be the most beautiful, उसको यकीन था, है ना, श्योर था वह कि अगर मैं यह फूल, फूलों को, बीज को उगाऊँगा, है ना, तो मेरे जो फ्लावर्स होंगे सबसे ब्यूटीफुल मतलब सुंदर होंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक पिक्चर दिया गया है बच्चों, जहाँ पर जो flower का सीड्स है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, ठीक है। He sowed the seed into a silver pot and looked after it day and night. और जो वह चैंग था, ठीक है, उसने दिन एक सिल्वर पॉट चांदी के बर्तन में उस बीज को उगाया, ठीक है, इस प्रकार से उगाया होगा, है ना, और उसकी दिन रात क्या की, देखभाल की। Strangely the seed did not flower, आश्चर्य मतलब अजीब, स्ट्रेंजली है ना, अजीब बात है, इतना मतलब उसका केयर करने के बाद भी उसमें फूल नहीं आया, ठीक है। Soon the emperor wanted to see the flowers, देखिए जल्द ही सम्राट, जो इम्पेरर थे, सम्राट थे, वह फूलों को देखना चाहते थे। All the people who had taken seeds lined up outside the castle. देखिए all the people who taken seeds, सभी जितने भी लोगों ने सीड्स लिया था, बीज लिया था, महल आए, है ना, और आउटसाइड the castle मतलब महल के बाहर लाइन लगा कर खड़े हो गए। All of All of them had plants with the most beautiful flowers. सभी, जितने भी व्यक्तियों ने लिया था बीज, सभी के फ्लावर्स क्या थे, बहुत ही सुंदर थे। The little boy was very sad, लेकिन जो वह चैंग था, छोटा बच्चा था, बहुत ही क्या था, सैड। सैड मतलब दुखी था। His friends told him to take a flowering plant from elsewhere. Elsewhere मतलब कहीं से भी। तभी उसके एक दोस्त ने कहा कि तुम कहीं से भी कोई भी फ्लावर्स ले आओ, है ना। However his father told him you have tried your best. तभी उसके जो फादर थे, पापा ने उनसे कहा कि तुमने अपना ट्राई बेस्ट दिया है, सबसे अच्छा किया है ना, तुमने दिन रात आ, उस आ, मतलब सीड को ग्रो करने की कोशिश की है, उसका केयर किया है, देखभाल किया है, तुमने अप, अपना बेस्ट दिया है, मतलब तुम झूठ मत बोलो, जो सच है उसको बता दो। Now you must take the pot to the emperor and tell him the truth. फिर उस बर्तन को वहाँ ले गए, उस पॉट को वहाँ ले गया और जो ट्रूथ था, सच था, उसको एम्पेरर को चैंग ने बता दिया। The emperor admired all the flowers till till he came to the boy's pot. Where is the flower he asked. ठीक है, फिर मतलब आ, सबके फूलों ने आ, सबके फूलों को जो एम्पेरर थे उन्होंने देख लिया। फिर उस बॉय के पॉट को मंगवाया जिसमें उसने सीड को ग्रो किया था। फिर उन्होंने पूछा कि वेयर is the flower, मतलब फूल कहाँ है। He asked, emperor ने पूछा। Chang sadly told him that although he had looked after the seed as best as he could, it had not grown into a flower. फिर चैंग ने जो सच था वह बताया है ना, दुखी मन से बताया कि मैंने इस दिन रात इसका केयर किया है, देखभाल की, बट इसमें एक भी जो flower था, फूल नहीं ग्रो किया, ना ही प्लांट हुआ। ठीक है। The everyone amazement the emperor hugged the boy. जो एम्पेरर थे, सम्राट थे, उसने उस बॉय लड़के को हग किया, मतलब गले से लगा लिया। He said you will be king after me, मतलब मेरे, और जो एम्पेरर थे उन्होंने कहा कि मेरे बाद अब तुम ही क्या बनोगे, किंग बनोगे, राजा बनोगे। You are the only one has been honest, एक तुम ही क्या हो, ऑनेस्ट हो, ईमानदार हो, है ना।
और यह सब देखकर द एवरीवन अमेज्ड, जब एम्पेरर ने उसको गले लगाया तो सब मतलब आश्चर्यचकित हो गए कि उन्होंने इनको क्यों गले लगाया। और एम्पेरर ने कहा भी कि मेरे बाद तुम ही सम्राट बनोगे, ठीक है। ऐसा क्यों कहा, देखिए you are only one who has been honest, मतलब इस पूरे जितने भी पीपल है, लोग हैं, उसमें तुम ऑनेस्ट हो, ईमानदार हो, है ना। क्यों? None of these seeds could have flowered because they had all been cooked. देखिए यहाँ पर जो एम्पेरर हैं वो बोल रहे हैं कि तुम ही ऑनेस्ट हो, क्योंकि किसी भी बीज में फूल नहीं उग सकता था, सारे जो बीज थे वो पक चुके थे, है ना, जिसके कारण फूल नहीं उग सकता था। मतलब सारे व्यक्ति ने झूठ, झूठे फूल लाए थे, है ना। केवल एक चैंग ही जो था सच्चा था, जिसने उस सब फूल की देखभाल की, मतलब उस बीज की देखभाल की, बट उसमें वो flower ग्रो नहीं हुआ, है ना, क्योंकि जो सीड्स थे वो पूरे कुकड पक चुके थे। इसलिए उसने कहा कि मेरे बाद तुम ही क्या बनोगे, राजा बनोगे, ठीक है। तो ये था बच्चों हमारा I don't have flower. आशा करती हूँ हमने जितना पढ़ा बच्चों आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोगों का एस डब्ल्यू कि आप लोगों को भी इस चैप्टर को एक एक स्पेलिंग करके रीड करना है, जहाँ तक हो सके मीनिंग निकालने की कोशिश करिएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट डे हम नेक्स्ट चैप्टर पे मिलते हैं। Thank you.